आज इस वीडियो में हम बगुला भगत और केकड़े की एक दिलचस्प कहानी सुनेंगे। गैफी, आज मैं तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ। बहुत पुरानी बात है। जंगल के बीचों बीच एक तालाब था। उस तालाब में बहुत सारी मछलियों के साथ एक केकड़ा रहता था। एक आलसी बगुला रोज उस तालाब में मछलियां पकड़कर खाता था। आसानी से भोजन पाने के लिए उसने एक योजना बनाई। वह उदास चेहरा बनाकर बैठ गया। केकड़े के पूछने पर उसने बताया कि तालाब का पानी सूखने वाला है और बिना पानी के सब जीव मर जाएंगे। यह सुनकर सब परेशान हो गए और बगुले से मदद मांगने लगे। बगुले ने उनको एक दूसरे तालाब में ले जाने का वादा किया। बगुला झूठ बोलकर रोज एक मछली को अपनी चोंच में पानी भरकर ले जाता और एक पहाड़ी पर मारकर खा लेता। एक दिन वह केकड़े को ले गया। कुछ दूर जाने के बाद केकड़े ने एक पहाड़ी पर मछलियों की हंडियां देखी। तब उसको बगुले की चालाकी समझ आ गई। केकड़े ने अपने पंजों से बगुले का गला दबाकर उसे मार दिया और तालाब पर वापस जाकर सभी मछलियों को पूरी कहानी सुनाई। सारी मछलियों ने खुश होकर केकड़े का धन्यवाद किया।
वाह माँ, यह कहानी तो बहुत मज़ेदार है।
हाँ गैफी, क्या अब तुम ये बता सकती हो कि इस कहानी के किरदार कौन थे?
किरदार क्या होते हैं माँ?
कहानी में जो लोग, जानवर या अन्य जीव होते हैं उनको हम किरदार कहते हैं।
मतलब बगुला, मछलियाँ और केकड़ा?
बिल्कुल सही गैफी।
वाह माँ, यह कहानी तो बहुत मज़ेदार है।
हाँ गैफी, क्या अब तुम ये बता सकती हो कि इस कहानी के किरदार कौन थे?
किरदार क्या होते हैं माँ?
कहानी में जो लोग, जानवर या अन्य जीव होते हैं उनको हम किरदार कहते हैं।
मतलब बगुला, मछलियाँ और केकड़ा?
बिल्कुल सही गैफी। क्या तुम मुझे बता सकती हो इस कहानी के शुरुआत, बीच और अंत में क्या हुआ?
शुरुआत में बगुले ने बहुत सी मछलियों को खाया। बीच में उसने आसानी से मछलियाँ खाने के लिए योजना बनाई और मछलियों को पहाड़ी पर ले जाकर खाया। और अंत में केकड़े ने सूझबूझ से अपनी जान बचाई और बगुले को भी मार डाला।
अरे वाह गैफी, तुमने तो बिल्कुल सही जवाब दिया है। बच्चों, इस कहानी को दोबारा सुने और अपनी नोटबुक में ऐसा एक टेबल बनाओ। इस टेबल में कहानी में आए हुए किरदार, सेटिंग, शुरुआत, बीच और अंत का पता लगाकर भरें।